Hey welcome back in my new video दोस्तों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों मेरा नाम है राहुल, मैं हूं एक digital marketing expert and आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Facebook advertisement के बारे में या Facebook ads campaign आप कैसे बना सकते हैं उसके बारे में। देखिए आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि अगर आपका दोस्तों कोई बिजनेस है, कोई वेबसाइट है एंड आप अपने बिजनेस को या फिर अपनी वेबसाइट को फेसबुक के ऊपर अपना एक एड कैंपेन बना के प्रमोट करना चाहते हैं, आपका कोई ई कॉमर्स बिजनेस है उस पर सेल लाना चाहते हैं, तो आप कैसे फेसबुक के ऊपर एडवर्टीजमेंट करने के लिए अपना एक campaign step by step setup कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक कैंपेन लाइव सेटअप करके प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं, ठीक है। एंड उस वीडियो के अंदर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जब आप कैंपेन सेटअप करते हैं तो उसमें आप बजट वगैरह कैसे लगा सकते हैं, बजट क्या होता है, बिडिंग वगैरह कैसे लगा सकते हैं, बिडिंग क्या होती है, आप ऑडियंस को कैसे टारगेट कर सकते हैं, प्लेसमेंट आप कैसे डिसाइड कर सकते हैं एंड प्लेसमेंट वगैरह क्या होते हैं, आप अपनी हेडलाइंस को, टाइटल्स को, डिस्क्रिप्शंस को कैसे लिख सकते हैं, बटन वगैरह कैसे लगा सकते हैं एंड कंप्लीटली आप अपना फेसबुक एडवर्टीजमेंट के लिए एक कैंपेन स्टेप बाय स्टेप कैसे सेटअप कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट गाइड करने वाला हूं एंड एक आपको कैंपेन सेटअप करके भी दिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपने Facebook ads campaign को सेटअप कर सकते हैं। तो अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लोगे तो इजीली आप अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए फेसबुक एड कैंपेन बना पाओगे। चलिए अब शुरुआत करते हैं वीडियो की एंड अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं कि कैसे आप फेसबुक के ऊपर एडवर्टीजमेंट करने के लिए एक कैंपेन सेटअप कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले आपको करना क्या पड़ेगा, देखिए अगर आप फेसबुक पे एडवर्टाइजमेंट करना चाहते हैं दोस्तों तो सबसे पहले आपके पास एक रिक्वायरमेंट होगा कि आपके पास एक फेसबुक का अकाउंट होना चाहिए जिस अकाउंट के थ्रू आप अपना प्रमोशन करेंगे। तो मेरे पास देखिए यहाँ पे दोस्तों फेसबुक का अकाउंट है। मैं क्या करता हूं, सबसे पहले आपको जाना है गूगल में एंड यहाँ पे फेसबुक टाइप करना है एंड यहाँ पे दोस्तों आपको फेसबुक का यूआरएल मिलेगा। सिंपली दोस्तों आपको फेसबुक के यूआरएल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों फेसबुक का यूआरएल के ऊपर आप क्लिक करेंगे, सबसे पहले आपको लॉगिन ऑप्शन आएगा। तो आपको यहाँ पे करना क्या है, एक आपको अकाउंट लॉगिन करना है जिस अकाउंट की मदद से आप एडवर्टीजमेंट करना चाहते हैं। एंड हमेशा इस चीज को ध्यान रखना, नोट कर लेना, अपने दिमाग में बिठा लेना कि जिस फेसबुक अकाउंट से आप एडवर्टीजमेंट करना चाहते हैं ना, वो फेसबुक अकाउंट का, हाँ, वो फेसबुक अकाउंट आपका खुद का प्रोफेशनल फेसबुक अकाउंट होना चाहिए, रियल अकाउंट होना चाहिए एंड उस पर आपको रियल डीपी वगैरह यूज करनी पड़ेगी ताकि आपका अकाउंट सस्पेंड नहीं हो, ठीक है। तो ये आपको अपने दिमाग में बिठा लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मेरा अकाउंट मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है एंड अकाउंट, हाँ यस, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि आपने पुराना अकाउंट यूज किया है एंड नया अकाउंट यूज कर रहे हैं, कोई भी अकाउंट यूज कर सकते हैं, बट आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि प्रोफेशनल एंड रियल अकाउंट होना चाहिए, राइट। तो अब आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पे आपका फेसबुक अकाउंट लॉगिन कर लिया है। तो सबसे पहला रिक्वायरमेंट I think आपको समझ में आ गया होगा। अब दूसरा रिक्वायरमेंट क्या रहता है, देखिए अगर आप फेसबुक पे एडवर्टीजमेंट करना चाहते हैं तो आपका, आपके पास एक फेसबुक का पेज होना चाहिए। Facebook Page का मतलब क्या होता है कि जिस बिजनेस को आप फेसबुक पे एडवर्टाइज करना चाहते हैं ना, उस फेसबुक बिजनेस का आपके पास एक फेसबुक का पेज होना चाहिए जिस पेज से आप अपने बिजनेस को प्रमोट करना चाहते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको करना क्या पड़ेगा, मैं अपना जो है यहाँ पे पहले सबसे पहले प्रोफाइल स्विच कर लेता हूँ एंड फिर आपको बता देता हूँ कि कैसे आप अपने पेजेस वगैरह यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने प्रोफाइल स्विच कर ली एंड यहाँ पे देखिए अगर आप पेजेस ऑप्शन पे क्लिक करोगे ना तो आपकी प्रोफाइल में जो भी पेजेस होंगे ना तो वो पेजेस आपको दिख जाएंगे। यहाँ पे देखिए मैंने क्लिक किया तो मेरे पेजेस यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे। तो इसी प्रकार से आपको करना क्या है, आप पहले अपना फेसबुक पे एडवर्टीजमेंट करना चाहते हैं तो पहले आप अपने बिजनेस के नाम से पेज बना लीजिए। अब देखिए फेसबुक के पेजेस कैसे बनते हैं उसके tutorial हमने ऑलरेडी बना रखे हैं, तो आप जाके उन ट्यूटोरियल्स को देख सकते हैं। अदरवाइज अगर आप कमेंट करके मुझे बोलेंगे कि कैसे आप प्रोफेशनल पेज सेटअप कर सकते हैं तो मैं आपके लिए एक अलग से उस पर वीडियो बना के आपको दे दूंगा, ठीक है, जिसको आप देख सकते हो और प्रोफेशनल पेज कैसे सेटअप कर सकते हैं बिजनेस के लिए वो भी आप सीख सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों वैसे हमारे पास पेजेस हमने ऑलरेडी बना रखे हैं, हम क्या करेंगे उन्हीं पेजेस का यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैं एक पेज का इस्तेमाल कर लेता हूं एंड उसके पे आप कैसे एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं वो जानकारी आपको दे देता हूं। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास पेजेस है वॉक्स मीडिया सॉल्यूशंस के नाम से, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूं एंड जैसे दोस्तों आप पेज के ऊपर क्लिक करेंगे हमारा पेज यहाँ पे देखिए ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, आज इसी पेज की मदद से हम लोग फेसबुक के ऊपर एडवर्टीजमेंट करेंगे या एड वगैरह रन करेंगे। तो देखिए मैं आपको एक बात और बता दूं दोस्तों, फेसबुक हर 10 से 15 दिन में अपडेट कर रहा है एंड फेसबुक ने अभी यहाँ पे दोबारा से रिसेंटली फिर अपडेट्स कर दिए हैं एंड जो अपडेट्स हैं वो अभी आपको दिखाई दे रहे होंगे यहाँ पे। अगर आप इस पे क्लिक करेंगे ना तो आपकी प्रोफाइल आप पेजेस के नाम से भी बनने लग गई है। यहाँ पे देखिए सी ऑल प्रोफाइल्स पे क्लिक करोगे ना तो देखिए आप अपनी प्रोफाइल को पेजेस के नाम से भी स्विच कर सकते हैं। तो ये फेसबुक का नया अपडेट है, ठीक है। तो आप इसमें कंफ्यूज मत हो जाना, क्योंकि जब भी आप पेज पे क्लिक करोगे ना तो कभी-कभी ऐसा होगा कि आपका एड मैनेजर खुलेगा ही नहीं, ठीक है, और आप सोचेंगे कि हमारा तो एड मैनेजर ही नहीं खुल रहा। तो उसके लिए आपके पास एक ऑप्शन है। देखिए करना क्या पड़ेगा, आपको मेन्यू के ऊपर जाना है एंड यहाँ पे देखिए ऐड ऑप्शन दिखेगा, तो आपको ऐड ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों ऐड ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपका फेसबुक एड अकाउंट आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो फेसबुक एड अकाउंट ओपन करना है आपको एंड उसके बाद अब आप जो है यहां पे अपना कैंपेन बना सकते हैं एंड यहां पे प्रमोशन कर सकते हैं, ठीक है, राइट। समझ में आ रहा है आपको? देखिए यहां तक कोई डाउट रह गया तो आप कमेंट करके मुझे बोलना, मैं आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश जरूर करूंगा। एंड अच्छा लग रहा है वीडियो तो प्लीज सपोर्ट करना, इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। एंड आने वाले टाइम में और अच्छे वीडियोस देखना चाहते हैं तो बेल आइकन बटन प्रेस करके जाना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले एंड वीडियोस देखे आप बहुत सारा नॉलेज घर बैठे ले सकें। तो यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो फेसबुक एड अकाउंट है वो हमारे सामने खुल गया है। तो देखिए पहला स्टेप कौन सा था हमारा, प्रोफाइल सेटअप। फेसबुक का प्रोफाइल आपके पास होना चाहिए। दूसरा है हमारा स्टेप, आपके पास एक फेसबुक का पेज होना चाहिए। एंड तीसरा स्टेप है हमारा फेसबुक एड अकाउंट। तो थ्री स्टेप में हम अपने एडवर्टीजमेंट को क्रिएट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पे एड अकाउंट पे विजिट कर चुके हैं। अब आपको यहाँ पे एड कैंपेन कैसे बनाना है वो जानकारी दे देता हूं। देखिए सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पे क्रिएट ऑप्शन दिखेगा आपको, तो क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे जैसे क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव का ऑप्शन आएगा।
देखिए यहाँ पे आपको पांच से छह ऑब्जेक्टिव मिलते हैं। ऑब्जेक्टिव का मतलब है, होता है गोल, या फिर दोस्तों आपको किस पर्पस के लिए एड कैंपेन्स क्रिएट करना है। तो यहाँ पे देखिए आपको awareness, traffic, engagement, lead generation, app promotion या फिर सेल्स, अलग-अलग प्रकार के ऑब्जेक्टिव्स या अलग-अलग प्रकार के गोल आपको दिख रहे हैं। तो जिस गोल को आप कंप्लीट करना चाहते हैं ना, वो ऑब्जेक्टिव आपको यहाँ पे चूज करना है। अब देखिए 90% जो ऑब्जेक्टिव लोग चूज करते हैं वो ज्यादातर चूज करते हैं ट्रैफिक वाला या मैसेंजर वाला या फिर दोस्तों लीड जनरेशन वाला। तो उस केस में आपको करना क्या पड़ेगा, अगर आप ट्रैफिक एड कैंपेन चलाना चाहते हैं तो आपको ट्रैफिक ऑप्शन पे चूज करना है। एंड यहाँ पे देखिए ट्रैफिक अगर आप चूज करेंगे तो चार प्रकार से आप ट्रैफिक लेके जा सकते हैं। लिंक पे लेके जा सकते हैं, आपकी कोई वेबसाइट है तो उस पर ट्रैफिक लेके जा सकते हैं, आप लैंडिंग पेज पे लेके जा सकते हैं, कॉल्स ला सकते हैं या फिर आप मैसेजेस ला सकते हैं। ठीक है, तो चार तरीके से आप यहाँ पे एडवर्टीजमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने क्या किया, ट्रैफिक के ऊपर क्लिक किया एंड बाकी गोल्स के ऊपर दोस्तों अगर आप एड कैंपेन्स को देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं या facebook marketing को आप सीखना चाहते हैं तो हमारा facebook marketing का कोर्स हमने बना दिया है, आपके लिए लॉन्च करने वाले हैं कुछ ही टाइम में। हमारी वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, नंबर भी हमने दे रखा है आपको, उस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो एंड हमारी टीम से बात करके अभी भी आप facebook marketing का जो हमारा कोर्स है उसको आप परचेज कर सकते हैं। एंड यस, अगर आपने हमारा कोर्स परचेज किया है तो उसको, उस कोर्स को देख के आप कंप्लीट Facebook marketing सीख सकते हैं। ठीक है, तो यहां पे देखिए हमने ट्रैफिक चूज किया एंड आपको करना क्या है, कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे हमारा जो गोल है वो हमने चूज कर लिया। जैसे दोस्तों आप गोल चूज करेंगे, अब यहाँ पे देखिए हमारे सामने थ्री स्टेप्स ओपन हो जाएंगे कैंपेन्स को क्रिएट करने के। मैंने देखिए आपको कई बार वीडियोस में पहले भी बताया कि अब जब भी हम कोई कैंपेन क्रिएट करते हैं ना, हमारे सामने थ्री स्टेप्स ओपन होते हैं एंड उन्हीं थ्री स्टेप्स की मदद से हम अपनी कैंपेन को स्टेप बाय स्टेप सेटअप करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप कौन सा है आपका, सबसे पहला स्टेप है हमारा दोस्तों कैंपेन सेटअप। देखिए पहले आपको करना क्या पड़ेगा, यहां पे आपसे पूछा जा रहा है कैंपेन नेम। तो कैंपेन नेम में क्या डालना होता है, मान लीजिए आपको वॉक्स मीडिया सोल्यूशन का प्रमोशन कर रहे हैं, फिर जो भी आपकी कंपनी है, जो भी आपका बिजनेस है जिसका आप प्रमोशन कर रहे हैं उसका नाम यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूं दोस्तों वॉक्स मीडिया सोल्यूशंस। एंड उसके बाद दोस्तों करना क्या है, आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, आपको स्पेशल एड कैटेगरी में कोई ऑप्शन नहीं डालना, यहाँ पे आपको एड ए बी टेस्ट में कोई ऑप्शन चूज नहीं करना। यहाँ पे आप देखिए कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन आपको दिखेगा, तो आप इसको एक बार ऑन कर लो। एंड यहाँ पे देखिए आप अपना डेली बजट चूज कर लीजिए, life time and daily budget में से आपको डेली बजट चूज करना है एंड स्टार्टिंग आपको मिनिमम से करनी है। ठीक है, दो सौ रुपए से स्टार्ट कर लो, जैसे आपको रिजल्ट और रिस्पॉन्स मिल रहा है आप अपना बजट जो है इंक्रीज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए कैंपेन बिडिंग स्ट्रेटेजी दिख रही है, जिसमें आपको यहाँ पे हाईएस्ट वॉल्यूम रखना है। क्यों रखना है, क्योंकि आपका कैंपेन स्टार्टिंग में स्टार्ट हो जाए। एंड उसके बाद अगर आप चाहें तो आप यहाँ पे बिडिंग ऑप्शंस भी यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अभी हाईएस्ट वॉल्यूम रखूंगा एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे देखिए पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया एंड जो भी हमारी कैंपेन की बेसिक सेटिंग्स थी वो भी हमने कंप्लीट कर लिया। अब हमारे सामने दूसरा स्टेप खुलेगा एंड ये है दोस्तों आपका एड ग्रुप या फिर दोस्तों आपका एड सेट। देखिए एड ग्रुप क्या होता है, सबसे पहले तो आप वो समझ लो। एड ग्रुप का मतलब होता है मल्टीपल कैंपेन्स। देखिए एग्जांपल देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाएगा।
आपने टाटा का नाम सुना होगा। अब टाटा के पास देखिए दोस्तों मल्टीपल, वैसे तो कंपनी ब्रांड्स भी अलग अलग है, लेकिन आपने टाटा कार्स का नाम सुना होगा। अब टाटा कार्स के पास भी दोस्तों अलग अलग कार्स के नाम है, जैसे टाटा सफारी है, टाटा हैरियर है, या फिर दोस्तों टाटा का नया नेक्सॉन ईवी है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए टाटा फेसबुक पे एडवर्टीजमेंट करना चाह रहा है एंड टाटा अपने कार्स को फेसबुक की मदद से सेल करना चाह रहा है, तो वो क्या करेगा, टाटा कार्स के नाम से अपना कैंपेन सेटअप करेगा एंड उसके बाद दोस्तों टाटा अलग अलग कार्स के नाम से एड ग्रुप बना सकते हैं, जैसे टाटा हैरियर है, टाटा सफारी है, टाटा नेक्सॉन ईवी है। तो अलग अलग एड ग्रुप्स के नाम से अलग अलग, मतलब अलग अलग कार्स के नाम से अलग अलग एड ग्रुप्स बन सकते हैं एंड उसमें अलग अलग ऑडियंस सेट हो जाएगी, अलग अलग प्लेसमेंट ऐड हो जाएगा, अलग अलग बजट एंड बिडिंग सेट हो जाएगी, ठीक है। तो एक ही कंपनी के अगर मल्टीपल प्रोडक्ट हैं और उन मल्टीपल प्रोडक्ट्स को एक ही कैंपेन में आप प्रमोट करना चाहते हैं तो उस केस में आप एड ग्रुप को बना सकते हैं। तो यहां पे देखिए दोस्तों हमारे सामने ऑप्शन आ रहा है, अगर आपको पास मल्टीपल ads campaign है तो यूज कर लो नाम, अदरवाइज कोई ऑप्शन यूज, आ, आ, कोई नाम यहां पे आपको नहीं देना। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है कन्वर्जन लोकेशन। देखिए कन्वर्जन लोकेशन का मतलब होता है कि किस गोल को कंप्लीट करने के लिए आप अपना यहाँ पे कैंपेन चला रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए वेबसाइट है, एप्लीकेशन है, मैसेंजर है, व्हाट्सएप है, कॉल्स है। आपको वेबसाइट पे ट्रैफिक लेके जाना है तो यहाँ पे ये ऑप्शन चूज करना है। आपको एप्लीकेशन पे लेके जाना है तो ये ऑप्शन है, आपको मैसेंजर पे लेके जाना है तो ये ऑप्शन है, आपको व्हाट्सएप पे लेके जाना है तो ये ऑप्शन है, कॉल्स पे लेके जाना है तो ये ऑप्शन है। तो अलग अलग ऑप्शन है आपके पास, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किस गोल को कंप्लीट करना है। तो देखिए आजकल अगर आपको ज्यादातर कस्टमर और क्लाइंट चाहिए तो सबसे ईजी गोल क्या होता है, आपके पास कॉल आ जाए। अगर आपके पास कॉल आ गया तो फिर आप उससे बात करके कन्वर्ट कर लो, कन्वर्ट कर लोगे क्लाइंट को और कस्टमर को, ठीक है। अदरवाइज आपकी कोई वेबसाइट है तो यहां पे आप वेबसाइट ऑप्शन भी चूज कर सकते हो। तो आज इस वीडियो में देखिए मैं आपको कॉल वाला एड कैंपेन बनाना सिखाऊंगा, क्योंकि हमने वेबसाइट वाले ऑलरेडी आपके लिए क्रिएट करके दे दिए हैं कैंपेन्स, तो आप उन जाके उन वीडियोस को देख लोगे तो सीख लोगे। अब देखिए यहाँ पे करना क्या है, आपको कॉल के ऊपर क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों कॉल के ऊपर क्लिक करोगे हमारा यहाँ पे गोल चूज हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन एंड डिलीवरी में कॉल हो गया। कॉस्ट पर रिजल्ट में हम कोई ऑप्शन चूज नहीं करेंगे। यहाँ पे शेड्यूल, बजट एंड शेड्यूल में अभी हम कोई ऑप्शन चूज नहीं करेंगे। यहाँ पे अगला ऑप्शन दिखेगा आपको ऑडियंस का। देखिए ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब भी हम किसी एड कैंपेन को क्रिएट करते हैं या फिर किसी बिजनेस को प्रमोट कर रहे हैं तो हमारे लिए ऑडियंस सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए ऑडियंस जितनी आपकी बेस्ट रहेगी उतना ही ज्यादा आपको कन्वर्जन मिलता है, ठीक है। तो यहां पे हम ऑडियंस सेट करेंगे according to our business, product and services, right. I I hope आपको समझ में आ रहा है। तो अब देखिए हमारा जो वॉक्स मीडिया सोल्यूशन है वो एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है, राइट। एंड अगर आपका कोई कंपनी या बिजनेस है तो उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे ऑडियंस क्रिएट करनी पड़ेगी according to your services, according to your business and product, right. तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे ऑडियंस चूज करेंगे। तो देखिए हम लोग दो तरीके से ऑडियंस चूज कर सकते हैं, new audience and save audience. अगर आपके पास ऑलरेडी कैंपेन्स क्रिएट कर रखे हैं आपने एंड वहां पे आपने एड कैंपेन्स के ऊपर एड रन किया है तो हम सेव ऑडियंस को यूज कर सकते हैं। अदरवाइज आप न्यू ऑडियंस को भी इजीली क्रिएट कर सकते हो।
देखिए अगर आप न्यू ऑडियंस क्रिएट करना चाहते हो तो क्या करना है, लोकेशन ऑप्शन पे क्लिक करना है, people living in this location, जिस लोकेशन को आप टारगेट कर रहे हैं उस लोकेशन में जो लोग रह रहे हैं ना उन्हीं को मेरा एड कैंपेन दिखना चाहिए, राइट, या फेसबुक को बता रहे हो। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिखेगा यहाँ पे लोकेशन का, तो जिस लोकेशन को आप टारगेट कर रहे हैं उस लोकेशन को आप यहाँ पे डाल दीजिए। जैसे आप यहाँ पे इंडिया टारगेट हो रखा है, आप जयपुर डाल सकते हैं, राजस्थान डाल सकते हैं, दिल्ली, मुंबई, जो डालना है वो डाल सकते हैं। उसके बाद एज ऑप्शन आ रहा है, तो एज आपके प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के अकॉर्डिंग आप चूज कर सकते हो। जैसे कि मान लीजिए कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसको सिर्फ 20 से 30 साल तक के लोग, लोग खरीदेंगे, तो आप यहाँ पे उसी के अकॉर्डिंग एज चूज कर सकते हो। यहाँ पे जेंडर ऑप्शन दिखेगा, तो जेंडर में भी आप उसी के अकॉर्डिंग कर सकते हो, according to your product and services. Like आपका कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसको सिर्फ फीमेल कस्टमर्स परचेज करेंगे, आपका कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसको मेल कस्टमर्स सिर्फ परचेज करेंगे, तो आपको यहाँ पे जेंडर उसके अकॉर्डिंग चूज करना है। एंड फाइनली देखिए लैंग्वेज के साथ साथ आपको यहाँ पे this audience, save this audience पे क्लिक करके ऑडियंस आपको सेव करनी है। And in next ad campaign आप इसी ऑडियंस को यूज कर सकते हैं। अगला ऑप्शन देखिएगा यहाँ पे दोस्तों आपको प्लेसमेंट का, तो यहाँ पे देखिए मैं अपनी तरफ से बोलूंगा आपको मैनुअल प्लेसमेंट चूज करना है एंड जहां जहां आपको अपना एड कैंपेन चलाना है वहां वहां आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज हटा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है एंड हमारे दो स्टेप कंप्लीट हो गए। अब हमारा फाइनल स्टेप रह गया। देखिए यहां तक आपको कोई डाउट रहेगा, कोई कंफ्यूजन है, प्लीज कमेंट करिएगा। आपको वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज कमेंट करके बताना। एंड यहां तक अगर आपने वीडियो पूरा देखा तो कमेंट करना फुल वीडियो एंड आपके साथ साथ ही साथ अपना नाम टाइप करना। एंड इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक ऑफर गिफ्ट आपको दे रहा हूं एंड वो गिफ्ट है दोस्तों हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक, जिसको आप हमारे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं एंड हमारे साथ आप डायरेक्ट कनेक्ट हो सकते हैं, हमारे साथ बात कर सकते हैं, हमारी टीम के साथ बात कर सकते हैं। एंड हम आपके साथ कुछ ऐसे अर्निंग मेथड्स भी इस्तेमाल करेंगे व्हाट्सएप ग्रुप्स के थ्रू, जिसमें आप हमारे साथ मिलकर भी काम कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपने यहां तक वीडियो देखा है तो आप अब जाके हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर लो, जिसमें आप हमारी टीम के साथ डायरेक्ट कनेक्ट हो जाओगे। ठीक है, तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक फ्री गिफ्ट है जो मैं आपको दे रहा हूं। आप देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, हमारा जो फाइनल स्टेप है वो आपके सामने ओपन हो चुका है, तो इस फाइनल स्टेप को आप क्रिएट कर लीजिए एंड जैसे ये फाइनल स्टेप क्रिएट होगा हमारा कैंपेन सेटअप हो जाएगा। देखिए फाइनल स्टेप में आपको करना क्या पड़ता है, सबसे पहले तो आइडेंटिटी का ऑप्शन आया, तो आइडेंटिटी का मतलब होता है हमारा Facebook Page. जो Facebook Page हमने यहाँ पे बना रखा है, जिस Facebook Page की मदद से हम एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं ना, वो Facebook Page आपका आइडेंटिटी यहाँ पे चूज करना है। तो मेरा पेज यहाँ पे ऑलरेडी सेलेक्ट हो रखा है वॉक्स मीडिया सोल्यूशन। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, एड सेटअप में आपको सिंगल इमेज और क्राउजल ऑप्शन दिखेगा, तो हमने सिंगल इमेज लगानी है तो सिंगल इमेज और वीडियो चूज करेंगे। अगर आपके पास मल्टीपल इमेजेस हैं एंड क्राउजल एड बना रहे हैं तो यहाँ पे ये ऑप्शन चूज कर लेना। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिखेगा आपको यहाँ पे मीडिया का। तो देखिए मीडिया के अंदर आपको क्या करना होता है, आपको कुछ ग्राफिक्स या फिर आपको क्रिएटिव्स बनाने पड़ेंगे जिसकी मदद से आप एडवर्टीजमेंट कर रहा करना चाह रहे हैं, राइट।
तो यहाँ पे देखिए ऐड मीडिया पे क्लिक करना है, ऐड इमेज पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे देखिए कुछ क्रिएटिव्स जो आपको पहले से बनाने पड़ेंगे, उन क्रिएटिव्स को आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरे पास कुछ क्रिएटिव्स मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर रखे हैं एंड अपलोड कर रहे हैं, मैं क्या करता हूँ उन्हीं ग्राफिक्स को यूज कर लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों मैंने इस क्रिएटिव को यूज कर लिया एंड यहाँ पे देखिए हमारे सामने इस प्रकार से जो है आपकी जो ग्राफिक है वो आ जाएगी। अब आपको करना क्या है दोस्तों, इस क्रिएटिव के थ्रू आप अपनी एडवर्टीजमेंट करना चाहते हैं तो थोड़ी बहुत जानकारी आप दे दीजिए। जैसे यहाँ पे प्राइमरी टेक्स्ट में आपको करना क्या है, जैसे Vox Media Solution is a best digital marketing company and इस प्रकार से आपको लिखना है Vox Media Solution is a best digital marketing company, we provide best website designing services in 1499 rupees, call for book a website, right. इस प्रकार से दोस्तों आपको नॉर्मली यहाँ पे कुछ प्राइमरी टेक्स्ट लिखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हेडलाइन में देखिए call us for book a website, ये देखिए इस प्रकार से हेडलाइन आप लिख सकते हो। एंड उसके बाद फाइनली देखिए यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन दिख रहा है, तो ऑप्शनल है, आप इसको छोड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड फाइनली यहाँ पे आपको फोन नंबर दिख रहा है, तो सबसे पहले तो आप अपना कंट्री चूज कर लो कि किस कंट्री का आ, के अंदर आप रह रहे हैं। उसके बाद दोस्तों फाइनली आपको यहाँ पे नंबर डालना है, तो जो आपके नंबर है वो डाल दीजिए। एंड उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, जैसे नंबर डलता है, ये देखिए हमारा नंबर लग गया यहाँ पे एंड ये हमारा कैंपेन भी सेटअप हो गया। एंड उसके बाद दोस्तों फाइनली करना क्या है, ये देखिए पब्लिश बटन पे क्लिक करना है एंड जैसे पब्लिश बटन पे क्लिक करोगे हमारा कैंपेन रेडी हो गया है और कैंपेन पब्लिश हो चुका है। ये देखिए कैंपेन पब्लिश हो गया। अब ये कैंपेन पब्लिश होने के बाद प्रोसेसिंग में जा रहा है एंड रिव्यू ऑप्शन में जाएगा एंड अगले 48 आवर्स में फेसबुक की टीम अगर इसको रिव्यू करती है, एक्टिवेट करती है, तो फिर आपका कैंपेन रन हो जाएगा। एंड कैंपेन रन करने के लिए देखिए यहाँ पे टूल्स पे जाना है एंड यहाँ पे देखिए आपको बिलिंग ऑप्शन दिखेगा, बिलिंग ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको फंड ऐड करना है, बिल ऐड करके। जैसे फंड ऐड करोगे फिर आपका कैंपेन चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप कुछ ही मिनटों में, यानी कि 15 से 20 मिनट में आप अपने लिए एक प्रोफेशनल एड कैंपेन बना सकते हैं एंड आप अपने बिजनेस को फेसबुक के थ्रू एडवर्टीजमेंट करके प्रमोट कर सकते हैं। आपके पास कोई वेबसाइट है तो उस पर ट्रैफिक लेके जा सकते हैं, कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसको आप सेल करना चाहते हैं तो उसको सेल कर सकते हैं। आपके पास कोई ऐसा बिजनेस है जिसमें आपको कॉल चाहिए तो आप यहाँ पे एक ट्रैफिक का कॉल एड कैंपेन बना के आप कॉल भी ला सकते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा एंड आपने इस वीडियो को अगर कंप्लीट देखा है तो कुछ ना कुछ तो आपने जरूर सीखा होगा। अगर आपने इस वीडियो को देखा है पूरा, आपने कुछ सीखा है एंड आपको लगा कि ये वीडियो आपके लिए काम का था, तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं, इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड इस चैनल को सपोर्ट करने के सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड हमारा टारगेट है दोस्तों 1 मिलियन का, उसको कंप्लीट करने के लिए आपके साथ की जरूरत है, तो प्लीज सपोर्ट करिएगा, शेयर करिएगा। एंड दोस्तों इसके अलावा हमारे चैनल पे आप जरूर विजिट करना एक बार चैनल पेजेस पे, एंड वहां पे आपको ऐसे कई सारे वीडियोस मिलेंगे जिनको अगर आप देखेंगे तो आपको फ्री में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, जिसमें digital marketing, Facebook marketing, affiliate marketing, ड्रॉप शिपिंग के हम आपके लिए ढेरों वीडियोस डालते हैं जिनको अगर आप देखोगे तो बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। तो चैनल पर विजिट करना, सब्सक्राइब करना, वीडियोस को देखना, बहुत कुछ सीख के आप बहुत कुछ कमा सकते हो और, और अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों आज का ये कंप्लीट वीडियो था। वीडियो को पूरा देखने के लिए मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का मेरे दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद।